नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं Deepankar Samaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। TRUST बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये विश्वास वाली बात है और TRUST जो हम लोग बनाते हैं TRUST एक्ट के अनुसार, वहां पर भी विश्वास बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि इसका नाम ही TRUST इसलिए रखा गया है, राइट। तो TRUST के बारे में बहुत सारी चीजें आज जानने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहला इंस्ट्रक्शंस ऑफ TRUST मैं बताता हूं कि according to section 3 of the Indian TRUST Act, TRUST Act कौन से सेक्शन से आता है? सेक्शन 3 से आता है। कौन से एक्ट से आता है? इंडियन TRUST एक्ट 1882 से। TRUST का मतलब क्या होता है? TRUST means that when an obligation is attached to or owned by the property, a person, the settlor, puts the trust in the hands of another person, जिसको हम लोग ट्रस्टी बोलते हैं। सेटलर कौन है? जो TRUST बनाता है। किसके हाथ में देता है प्रॉपर्टी? जो कि जिसको ट्रस्टी बोलते हैं, जो कि देखरेख करने वाला है। तो TRUST एक लीगल डॉक्यूमेंटेशन है, एक लीगल स्ट्रक्चर है जिसका रजिस्ट्रेशन किया जाता है, जिसमें रजिस्ट्रेशन किया जाता है कि नहीं मैं थोड़ा सा आगे बताना चाहूंगा, कहां पर नहीं करना पड़ेगा ये भी बताऊंगा। लेकिन TRUST एक लीगल स्ट्रक्चर है नॉर्मली जिसमें सेटलर होता है जो कि कुछ प्रॉपर्टी इंट्रोड्यूस करता है TRUST में और उसका ख्याल जो रखता है उसको ट्रस्टी बोलते हैं। एकदम हिंदी में समझना आप, राइट। नेक्स्ट है, in other words a trust is a legal vehicle that allows a third party. Third party कौन है? ए ट्रस्टी। और उसको क्या अलाउ करते हैं? एक लीगल व्हीकल है मैंने बताया, थर्ड पार्टी मैंने बताया, क्या क्या चीज उसको पावर देते हैं? To operate and manage assets. क्या क्या देते हैं? To operate and manage assets. वो जो TRUST का संपत्ति है उसको ऑपरेट करेगा और मैनेज करेगा। किसके बिहाफ में करेगा? बेनिफिशियरी। ये बेनिफिशियरी क्या होता है? जिसके लिए TRUST बनता है। अब फॉर एग्जांपल ये TRUST बना है गरीबों के उत्थान के लिए, तो गरीबों के लिए वो काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अगर ये TRUST किसी स्पेशल कुछ लोगों के लिए बना है या कोई कम्युनिटी के लिए, उस कम्युनिटी, वो पूरा कम्युनिटी उसका बेनिफिशियरी या फायदा उठाने वाला या जिसको उसका फायदा मिलना चाहिए TRUST का, ये वो बन जाएगा। तो ये trust dramatically increases your choices about controlling your assets. इसका मतलब TRUST क्या करता है? आपका चॉइस बढ़ा देता है आपकी संपत्ति को ठीक से मैनेज करने का। Whether you are trying to shield your wealth from taxes और pass it to your kids. अगर आप अपने बच्चों को भी पहुंचाना चाहते हो अपने प्रॉपर्टी को, उस केस में भी TRUST काम आता है। लेकिन कैसे अलग अलग टाइप के TRUST क्या होते हैं मैं आपको आगे बताने वाला हूं, राइट। तो हम लोग चैरिटेबल पर्पस के लिए, TRUST के अलग अलग पर्पस होते हैं। TRUST का अलग अलग पर्पस में इंपॉर्टेंट है, चैरिटेबल पर्पस हो सकता है, किसी के हेल्प के लिए हो सकता है, लेकिन बेसिकली जो TRUST माना जाता है वो चैरिटेबल पर्पस के लिए माना जाता है, right. In the amendment the expression charitable purpose, ये कौन से सेक्शन में? सेक्शन 2 ब्रैकेट 15। मैं आपको एक चीज बताऊं, एक इंटरेस्टिंग चीज, कोई भी एक्ट पढ़ लीजिए उसमें सेक्शन 2 खाली किस चीज के लिए रहेगा? डेफिनेशंस देने के लिए। तो सेक्शन 215 डेफिनेशन देता है TRUST एक्ट में किस चीज का? चैरिटेबल पर्पस का। इसमें क्या क्या चैरिटेबल पर्पस आ जाता है? रिलीफ ऑफ पुअर आ गया, एजुकेशन मतलब पढ़ाई लिखाई के लिए आप कर सकते हो, मेडिकल रिलीफ के लिए आप कर सकते हो, advancement of any other object of general public utility, इसका मतलब कोई भी दूसरा ऑब्जेक्ट हो सकता है जनरल पब्लिक यूटिलिटी से रिलेटेड।
अब ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि TRUST बना कौन सकता है, तो TRUST कौन बना सकता है? एवरी पर्सन, अंडरलाइन कर लो, एवरी पर्सन कौन बना सकता है? हर एक व्यक्ति बना सकता है, जिसमें कौन कौन मिला हुआ है, इंक्लूडिंग क्या है, इंडिविजुअल भी बना सकता है, एओपी मतलब एसोसिएशन ऑफ पर्सन भी बना सकता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली भी बना सकता है, कंपनी भी बना सकता है, एटसेट्रा, मतलब बाकी सब भी बना सकते हैं। इसीलिए सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, एवरी पर्सन, तो एवरी पर्सन आपको ध्यान आ गया, right. If a TRUST is to be created by on by और on behalf of a minor, कभी क्या होता है किसी माइनर के बिहाफ में अगर TRUST बना रहे हो, कई बार क्या हो जाता है किसी ने लीगल विल कर दिया कि भाई कुछ हो जाए तो मेरे बच्चे को पैसा मिल जाए, माँ बाप चले गए, अब उस पैसे, जो पैसे उनकी प्रॉपर्टी है उसका देखरेख करने के लिए कोई सोसाइटी, कोई TRUST सोसाइटी सॉरी TRUST बनाना पड़ रहा है, तो वो TRUST माइनर का बनाना पड़ रहा है, राइट। और माइनर का जब भी बनेगा तो वहां पे परमिशन लगेगी किसकी, principal civil court of original jurisdiction, principal civil court of original jurisdiction की परमिशन लगेगी। और ऐसा इसलिए होता है ताकि कोर्ट ये आइडेंटिफाई कर ले कि जो, जो ट्रस्टी है वो कहीं उस पैसे का मिसयूज ना कर ले, अपने नाम पे ना कर ले, और पैसे का जो बेनिफिट है जिसके नाम पे जाना चाहिए, अगर माइनर लिखा हुआ है तो उसके नाम पे जरूर जाए वो बेनिफिट, राइट। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ TRUST क्या है, क्या क्या टाइप्स हैं। सबसे पहला प्राइवेट TRUST। प्राइवेट TRUST बहुत पॉपुलर TRUST है, लोग प्राइवेटली बनाते हैं, प्राइवेट लोगों के लिए बनाते हैं, कुछ लोगों के लिए बनाते हैं, या फिर एकदम क्लोज रिलेटिव लोगों के लिए बनाते हैं, राइट। उसके बाद नेक्स्ट है पब्लिक TRUST। एक public TRUST is created for a large group, ये लार्ज ग्रुप के लिए बनता है। For example non profit, non profit charitable institution for general public. Non profit charitable institution जो रहती है एनपीओ बोलते हैं या एनजीओ कई बार बोलते हैं, और जनरल पब्लिक के लिए भी ये ओपन रहता है। पब्लिक TRUST के बारे में थोड़ा आगे बढ़ते हैं। Public TRUST is the one whose beneficiaries include general public at large or a sizable portion. इसका मतलब क्या हुआ, पब्लिक TRUST में बेनिफिशियरीज जो फायदा जिनको मिल सकता है वो जनरल पब्लिक एट लार्ज मतलब बहुत बड़ा ऑल ओवर सबको, सबको अथॉरिटी हो सकती है, या फिर साइजेबल पोर्शन, इसका मतलब कोई सिख कम्युनिटी, हिंदू कम्युनिटी या फिर कुछ भी और कम्युनिटी हो सकता है। साइजेबल पोर्शन क्या है, ये इसका डेफिनेशन दिया नहीं गया, तो एक बड़ा पोर्शन हो सकता है जो कि बहुत कम लोगों से ज्यादा होगा। प्राइवेट वाले में लिमिटेड लोग होते हैं, पब्लिक में बहुत सारा होता है, राइट। तो पब्लिक TRUST को फर्दर कैटेगराइज कैसे किया, ये चीज हम लोग देख लेते हैं। फर्दर कैटेगराइज कैसे किया, ए पब्लिक चैरिटेबल TRUST, दूसरा पब्लिक रिलीजियस TRUST, राइट। तो दो, दो कैटेगरी बना दिया, पब्लिक चैरिटेबल TRUST बन गया और दूसरा पब्लिक रिलीजियस TRUST बन गया। तो public TRUST is known as non profit charitable organisation, इसका मतलब एनपीसीओ भी बोल सकते हैं, या फिर नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन बोलते जरूर हैं, लेकिन मैं बोल रहा हूं इस चीज को यूज कम करना, क्योंकि नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अलावा जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है उसको भी बोल सकते हैं, बट ये पॉपुलरली नोन एज बोल रहा है, राइट। तो आप पॉपुलरली में भी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है एनपीओ, उसके बीच में चैरिटेबल डाल दो, नॉन प्रॉफिट चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन, इसको याद रखो बस।
Next, reason for creating a public trust. Public trust कोई क्यों बना लेता होगा? तो मेन रीजन क्या है? From two types of trust. Main reason for building public trust from two types of trust is what? सबसे पहले public trust are relatively popular. कोई चीज पॉपुलर रहता है तो लोगों को करने में आसानी होती है, करने में मूड रहता है। दूसरा, गवर्नमेंट को पता रहता है, वहां पे जो भी ऑफिस, ऑफिसर्स होते हैं उनको रूल रेगुलेशन पता रहता है बार बार करके, तो उसको फॉर्मेशन करना, ऑपरेट करना, डॉक्यूमेंटेशन करना, अप्रूवल करना एक आसान हो जाता है, उसका रजिस्टर, रजिस्टर वगैरह मेंटेन करना आसान हो जाता है। दूसरा है public trust can avail exemption from the government under income tax act. 12A का रजिस्ट्रेशन ले लिए, 85% पूरा एग्जेम्प्ट कर लो खर्चा करके, बाकी 15% आप रख लो। 80G कोई डोनेशन दे दे तो डोनेशन, डोनेशन में भी सामने वाले को छूट मिल जाए, आपको डोनेशन मिल गया। एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन ले लो, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन अथॉरिटी से, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर में आता है, वो फायदा भी ले लो आप। उसके अलावा अगर आपको लगता है तो 35 AC section 35 AC income tax act का रजिस्ट्रेशन ले लो, कम से कम 100% का डिडक्शन है, जितना भी खर्चा दिखा दो उसमें। और 35(1)(2 ले लो, 35(1)(2 में भी 100% या उससे ज्यादा का आपको बेनिफिट मिल जाता है जितना आप खर्च कर लेते हो। कितना फायदा है पब्लिक TRUST बनाने का, राइट? ये सारे फायदे हैं। प्राइवेट TRUST क्या होता है? A private trust is one whose beneficiaries are individuals और फैमिलीज। एकदम क्लियर बता दिया, इंडिविजुअल होगा या फैमिली होगा उसका जो बेनिफिशियरी होगा, या क्लोज रिलेटिव, फैमिली को क्लोज रिलेटिव में भी आप कंसिडर कर सकते हो। तो प्राइवेट TRUST को फर्दर क्लासिफिकेशन दो पार्ट में किया गया है। सबसे पहला स्पेशल TRUST, जिसको प्राइवेट डिस्क्रिशनरी TRUST बोलते हैं, जिसमें सबका शेयर क्लियर रहता है। अगर उसने बोले कि A B C D E F G इतने लोग हैं, तो और इसका जो, जो भी इनकम होगा या ये जो पूरा प्रॉपर्टी TRUST में है उसमें इतना परसेंट इनका रेशियो होगा, तो फिर वो रेशियो फिक्स हो गया, उसका बेनिफिट कितना रेशियो में देना है वो फिक्स हो गया। जहां पर ये फिक्स कर लेते हैं वहां पे प्राइवेट स्पेशल TRUST भी बोलते हैं उसको, और प्राइवेट डिस्क्रिशनरी TRUST भी बोल सकते हैं, right. Where either of the two beneficiaries and the share is uncertain. तो दो पार्ट हो गया प्राइवेट TRUST का, एक पहला पार्ट ये हो गया जिसमें परसेंटेज फिक्स है, दूसरा जो पार्ट है उसमें परसेंटेज फिक्स नहीं है, राइट। आगे बढ़ते हैं, content of a valid private trust. Private trust का कंटेंट क्या होता है? सबसे पहला, the settlor of the property should declare some property set aside for the benefit of beneficiaries. इसका मतलब जो प्राइवेट TRUST रहता है वो कौन सी प्रॉपर्टी दे रहा है उसका पूरा डिटेल के साथ में हम लोगों को बताना पड़ेगा, तब जाकर, क्योंकि वो सेटलर मतलब जो प्राइवेट TRUST में डाल रहा है प्रॉपर्टी, राइट, उसका डिटेल होना चाहिए और प्रॉपर्टी का डिटेल होना चाहिए। दूसरी चीज, अकॉर्डिंग टू TRUST डीड। अब TRUST, TRUST बनाने के लिए सबसे पहले TRUST डीड बनाना है। जैसे पार्टनरशिप करने के लिए पार्टनरशिप डीड चाहिए, वैसे TRUST बनाने के लिए क्या बनाना पड़ेगा? TRUST का डीड, जिसमें रूल्स रेगुलेशन, कौन सेटलर है, कौन ट्रस्टी है, ये सारा चीज, और क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन रहेगा, ऑपरेशन कैसे होगा, मैनेजमेंट कैसे होगा, सारी चीजें TRUST डीड में लिखी रहेगी। There should be a trustee to manage the property. इसका मतलब TRUST डीड होना चाहिए, वहां पे ट्रस्टी होना चाहिए, राइट, और बेनिफिशियरी किसके, किसके बेनिफिट के लिए ये काम कर रहे हैं वो भी रहना चाहिए। तो तीन इंग्रेडिएंट तो फिक्स हो गए कि भाई सेटलर तो है ये जो बनाने की कोशिश कर रहा है, जिसको इंचार्ज बनाएगा ट्रस्टी हो गया, जो कि मैनेज करेगा प्रॉपर्टी, जिसको फायदा मिलेगा वो क्या हो गया, बेनिफिशियरी हो गया, राइट। तो सेटलर में also be trustee of the same trust. अगर मैं बना रहा हूं TRUST और उसका ट्रस्टी भी मैं बनना चाहूं, पॉसिबल है, पॉसिबल है, राइट। अब इसके आगे बढ़ते हैं। There should be a beneficiary और beneficiary who benefits from the property of the colonizer या फिर TRUST। मतलब बेनिफिशियरी होना चाहिए, मैंने ऑलरेडी बता दिया। TRUST प्रॉपर्टी प्रॉपरली डिमार्केटेड, ये पता रहना चाहिए कि कौन सा प्रॉपर्टी, कौन सा नक्शा, खसरा या फिर पैसा है तो पैसा, मशीन है तो मशीन, क्या जो चीजें TRUST के नाम पे है वो एकदम क्लियर रहना चाहिए। और उसको हम लोग बाइफर्केट ये ब-, बता सकते हैं कि भाई ये वाला मोबाइल TRUST का प्रॉपर्टी है, right. Next, besides the object of the TRUST must be clearly specified. TRUST करेगा क्या, उसका ऑब्जेक्ट क्या है, काम क्या करने वाला है, वो सारा क्लियरली स्पेसिफाइड होना चाहिए, राइट। अब रीजन क्या होता है, अब जैसे मैंने आपको बताया पब्लिक TRUST क्यों बनाते हैं, पॉपुलैरिटी के कारण और आसानी के कारण, टैक्स बेनिफिट के कारण, उसी तरीके से प्राइवेट TRUST क्यों बनाते हैं। सबसे पहला कारण है private TRUST help in applying the TRUST asset and insolvency protection to retain the trustees beneficiary और बेनिफिशियरी, राइट। ये वाला वर्ड मैं आपको क्लियर बता रहा हूं। इस लाइन का मतलब ये है कि अगर मान लो कि कोई TRUST बनाकर उसमें प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिए तो वो प्रॉपर्टी मेरी नहीं रही, वो TRUST में चलेगी, भले वो मेरे बाल बच्चों के ही काम आने वाली है। अगर मैं इंसॉल्वेंट हो गया, दिवालिया हो गया, तो भी वो प्रॉपर्टी TRUST से निकाल के मेरे उधारियों को या मेरे दिवालेपन को खत्म करने के लिए यूज नहीं होगा, वो TRUST का ही प्रॉपर्टी माना जाएगा। तो इंसॉल्वेंसी के केस में भी TRUST प्रोटेक्ट करता है वो प्रॉपर्टी जो आपने TRUST में डाल दिया। नेक्स्ट है private TRUST declared by will, registration would not be necessary. अगर मान लो कोई विल या वसीयत थी, उसके कारण TRUST बनाना पड़ा, उस केस में रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है। मैंने वीडियो के शुरू में बोला ना, कब, कब जरूरत नहीं है बताऊंगा, यहां जरूरत नहीं है, राइट। अब कैटेगराइजेशन कर लेते हैं। प्राइवेट TRUST का मैंने आपको बता दिया कि स्पेसिफिक है और एक डिस्क्रिशनरी है। स्पेसिफिक कौन सा है, जिसमें परसेंटेज फिक्स है, किसको कितना परसेंट देना है। डिस्क्रिशनरी वो जिसमें परसेंटेज फिक्स नहीं है। अब प्राइवेट TRUST का अगर हम लोग ये पूरा कैटेगराइजेशन चेक करेंगे तो आप देखिए स्पेसिफिक वाला है, यहाँ पे स्पेसिफिक में दो प्रकार के हो गए, एक जिसमें बिजनेस इनकम होता है और जिसमें बिजनेस इनकम नहीं होता। अगर बिजनेस इनकम होता है तो मैक्सिमम मार्जिनल रेट से Taxation होगा थर्टी परसेंट। अगर बिजनेस इनकम नहीं होता है तो उस केस में income in the hands of trustee as a representative assessee. तो अगर बिजनेस इनकम नहीं है तो TRUST के इनकम को किसके हाथ में डाल सकते हैं, ट्रस्टी के हाथ में डाल सकते हैं या फिर बेनिफिशियरी के हाथ में डाल सकते हैं। और रेट क्या लगेगा, रेट, रेट ऑफ टैक्स क्या लगेगा, अगर ट्रस्टी के हाथ में डाल रहे हो तो ट्रस्टी का खुद का रेट, जो रेट ऑफ टैक्स लगने वाला है वही रेट लगेगा इस, इसके वाले इनकम पे भी, और बेनिफिशियरी के नाम पे दिखा रहे हो तो वही रेट लगेगा जो बेनिफिशियरी के, आ, को रेट लगने वाला है अदरवाइज, राइट। अब इसका दूसरा पार्ट क्या है, the income tax department also has an option to assess the income directly in the hands of beneficiary. कई बार क्या होता है, TRUST को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बेनिफिशियरी के हाथ में खुद भी, अ, Taxation कर सकती है। वो उनको लगा कि यार ये बेनिफिशियरी फायदा उठा रहा है, उसके नाम पे ही Taxation कर दो तो कर सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं ये प्राइवेट TRUST की बात हो रही है, ठीक है।
अब डिस्क्रिशनरी वाला कौन सा है जिसमें परसेंटेज फिक्स नहीं होता? अगर उसमें बिजनेस इनकम है तो वही सेम यहाँ वाला है कि भाई मैक्सिमम मार्जिनल रेट, इसका मतलब थर्टी परसेंट प्लस सेस लगेगा। और अगर बिजनेस इनकम नहीं है तो भी मैक्सिमम मार्जिनल रेट लगेगा यहाँ पर। तो एज इट इज अगर डिस्क्रिशनरी है तो उसमें सेम है, अगर डिस्क्रिशनरी नहीं है तो थोड़ा सा डिफरेंट है, राइट। तो TRUST रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस में हम लोग आ जाते हैं कि TRUST का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है। सबसे पहला, before registering your TRUST you must make the following decision. क्या क्या डिसीजन लेना पड़ेगा? सबसे पहला नेम ऑफ द TRUST क्या है क्लियर रखो, एड्रेस क्या होगा, ऑब्जेक्ट क्या होगा, one settlor of the TRUST, कम से कम एक व्यक्ति है जो कि बनाने की कोशिश कर रहा है, सेटलर है वो है, two trustees of the TRUST, दो ट्रस्टी होंगे TRUST के, TRUST प्रॉपर्टी मूवेबल और इमूवेबल, ठीक है, कौन सी प्रॉपर्टी हम लोग TRUST में डाल रहे हैं, चाहे मूवेबल हो चाहे इमूवेबल हो, वो क्लियरली उसका डॉक्यूमेंट या उसका डिटेल आपके पास में होना चाहिए। अगर जब आपने ये सारी चीजें, यहाँ की सारी चीजें आपने इकट्ठा कर ली, तो उसके बाद क्या करना होगा, हमको TRUST डीड बनाना पड़ेगा। किस पे बनाएंगे? स्टैम्प पेपर में बनाएंगे। कौन से वैल्यू पे? एक्सपेक्टेड वैल्यू पे। ये वैल्यू जो है हर स्टेट के हिसाब से चेंज होता है। नॉर्मली हजार रुपए से कम में नहीं बनता है। हजार रुपए पे TRUST डीड बना दीजिए आप, अगर पांच सौ भी बोल रहे हो तो भी हजार में बना सकते हो, कोई परेशानी नहीं है। अब रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, आपने TRUST डीड बना दिया, उसके बाद रजिस्ट्रेशन लेने का जरूरत है। अब TRUST डीड का जो ऑन स्टैम्प पेपर, वो TRUST डीड को किस पे बना लोगे? स्टैम्प पेपर जो हमने बताया था पिछले वाले पॉइंट पे, वैसा बनाने के बाद में पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ सेटलर का लगा दिया आइडेंटिटी प्रूफ के हिसाब से, एक passport size photograph identity proof जो दो ट्रस्टी आपने रखे हैं उसका भी लगा दो, किसमें? TRUST डीड के रजिस्ट्रेशन के समय ये सब चीजें लगेगी। उसके बाद पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगेगा विटनेस लोगों का भी, और उनका एड्रेस आईडी प्रूफ भी लगेगा। उसके बाद सिग्नेचर लगेगा सेटलर का सारे पेजेस पे, जितना TRUST डीड पे जितने पेजेस हैं सब पे सिग्नेचर की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद विटनेस जो रहेंगे उनका भी साइन TRUST डीड में होगा। इस तरीके से ये रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट होने वाला है। आपने ये सारा रेडी करके जाना कहाँ पे, लोकल रजिस्ट्रार के पास चले जाइए, वहां पे TRUST डीड सबमिट करिए, एक फोटोकॉपी सबमिट करिए, वो रजिस्ट्रेशन करके आपको ओरिजिनल वापस कर देंगे। उसके बाद ये लिखा हुआ है, the registrar retains the photocopy and returns the original registered copy of the TRUST deed, right. अब एडवांटेज क्या है, क्यों TRUST बना लेना चाहिए, एडवांटेज भी देख लो आप। सबसे पहला, limited liability is possible if a corporate TRUST is appointed. अगर कॉर्पोरेट TRUST को अपॉइंट किए तो लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है, right. The structure provides more privacy than a company. ये पहला वाला पॉइंट का मतलब क्या हुआ, अगर देखो कंप-, अगर कंपनी, कंपनी है जो कॉर्पोरेट है वो अगर अपॉइंट हो गई तो कॉर्पोरेट का जो Taxation है, जैसे मैंने बोला नहीं ट्रस्टी का परसेंटेज लगने वाला, अगर ट्रस्टी का परसेंटेज वहां पे लगने लगा तो अगर अभी इनकम टैक्स देखेंगे तो पच्चीस परसेंट खाली आएगा कंपनी का, जबकि अगर इंडिविजुअल में देखेंगे तो थर्टी परसेंट भी जाएगा, तो पांच परसेंट वहां बचत हो जाएगी टैक्स की।
अगर आपने ट्वेल्व रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है तो। Structure provides more privacy than a company. ये TRUST का स्ट्रक्चर है, कंपनी से ज्यादा प्राइवेसी देता है क्योंकि कंपनी ट्रांसपेरेंट होता है, कंपनी को कोई भी कहीं से बैठ के जांच पड़ताल कर सकता है, TRUST को नहीं कर सकता, राइट। TRUST का खाली उतना ही जानकारी आप ले सकते हो जितना कि आपने रजिस्ट्रार में जमा किया होगा। There can be flexibility in distribution among beneficiaries. Beneficiary में जो डिवाइड करना है, शेयर करना है, उस पर फ्लेक्सिबिलिटी ला सकते हो TRUST में। TRUST इनकम जनरली इंडिविजुअल के टैक्स रेट से Taxation होता है उसमें, राइट। तो अब बेनिफिट क्या है TRUST का रजिस्ट्रेशन से? उसमें चैरिटेबल एक्टिविटीज इंक्लूड कर सकते हो, उस पर टैक्स एग्जेम्पशन ले सकते हो, गरीब लोगों को फायदा होता है क्योंकि TRUST बनाकर बहुत सारे चैरिटेबल काम एक्चुअल में होते हैं। लॉ, नियम कानून के कंप्लायंसेस भी पूरे करने में कोई परेशानी नहीं होती। फैमिली का वेल्थ अगर आप चाहें तो अलग से एक प्राइवेट TRUST बना के भी उसमें पैसे, पैसे और प्रॉपर्टी को मतलब इंटैक्ट रख सकते हैं जिसको कोई ना ले पाए। Avoidable probate court, normally court के केसेस इसमें कम आते हैं जब तक डिस्प्यूट नहीं होता। अगर प्राइवेट वाले उसमें तो आते ही नहीं है, पब्लिक वाले में खाली पोस्ट को लेकर आ सकता है लेकिन प्रॉपर्टी को लेकर नहीं आता normally. Immigration of family, family कहीं भी इमिग्रेट हो जाए TRUST अपने जगह पे इंटैक्ट रहने वाली है। और फोर्स्ड हियरशिप, अगर कि, किसी को बेनिफिशियरी बनाए तो उनके रिलेटिव उसके बाद अपने आप उसके लीगल ईयर बन जाएंगे, लीगल रिप्रेजेंटेटिव बन जाएंगे, उसके लिए कोई मेहनत करने का जरूरत नहीं है। इसलिए TRUST अगर प्राइवेट है तो बहुत ज्यादा बेनिफिट हो जाता है। अगर वो कोई चाहता है कि उसके प्रॉपर्टी और वेल्थ को बचा कर रखा जाए, अगर पब्लिक वाला है तो उसमें भी पूरे आपको छूट मिलने के, इनकम टैक्स के एग्जेम्पशन लेने के लिए आपके पास पूरा उपाय रहता है। Tax mitigation and managing asset, आप टैक्स को, टैक्स का जो भी कंप्लायंसेस है उसको पूरा कर सकते हो और संपत्ति को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो, राइट। तो दोस्तों ये TRUST के बारे में बहुत हैवी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन था। मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, थोड़ा सा share जरूर करिए कि दूसरे लोग भी देख ले और TRUST के बारे में थोड़ा और जान ले और ये जान ले कि Deepankar Samaddar है। अगर आप लोगों को कोई भी मदद चाहिए, जानकारी चाहिए, कंसल्टेंसी के लिए, प्रोफेशनल कंसल्टेंसी के लिए हमेशा हम लोग तैयार हैं और आप फ्री में कभी भी comment कर सकते हो, क्योंकि आप जानते हो मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना। तो बने रहेगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।